अचो हुआ तो कैसे हो। आपका स्वागत त्रिपान स्टेडी सेंटर में आज जो हम करने जा रहे है growth and development in a plant ये chapter 20 है ये है नियुस बोर्ड के लिए जो की बहुत काफी important है साथ में उन बच्चों के लिए भी important है जिनका growth and development in a plant chapter है ठीक है चाहे वो CVC के हो चाहे UP बोर्ड के हो चाहे बिहार बोर्ड के हो इन सभी बच्चों के लिए ये chapter अत्यंद मह पूर्ण है आपको पता है कि दोस्तों की तिरपान study center जो है बच्चों के helpful के लिए जो है हिंदी और इंग्लिश माद्यम दोनों का ही डॉस है और साथ में आपको पता ही होगा कि आप इंग्लिश के साथ आपको हिंदी में भी display होगा तो ये काफी important बनता है क्योंकि मैंने पहले भी कहा था कि जैसा बच्चा का जो बच्चे कहेंगे जैसे बच्चे को सुवधा होगा उसी परकार तिरपान study center जो है अगरसर रहेगा आपको पता है कि chapter स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूँ जिसको आपको सोचना भी चाहिए विचार भी करना देखे दोस्तों लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का पुरसान बढ़ता है और आपके लिए अच्छा से अच्छा करने की कोशिश करता है ठीक है subscribe करना आपके hit में है इसका कारण यह है कि अगर आप subscribe करके रखोगे तभी जो है मेरा वीडियो का notification मिलेगा और आपको पत नहीं होगा और आप उसका knowledge नहीं ले पाईएगा साथ में जो अगर आप share करते हो तो share करना एक जग कल्यान के समान माना जाता है इसे यह होता है कि मान लेजे कोई जो है बच्चा जो है मेरी वीडियो किसकी जरूरत थी और आपके तुरू वीडियो उसको पहुंचा है तो वो सदेव ही आपका धन्यवादी रहेगा और सदेव ही आपका जो है सुक्रियादा करत करेगा कि तुम्हारे कारण मुझे जो है वीडियो प्राप्त हुआ तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि तिरपान स्टिडी सेंटर सिरफ एक कलास के लिए अगरसर नहीं है यह कई कल सब्जक्टों का पलस जो है बी ए पंजाब इनवस्टी का जो है फॉर्स समेस्टर से लेकर सिक्स समेस्टर तग आठ सब्जक्टों को कवर करता है पलस जो है एम में के जो है बच्चे ऑन डिमांड जो मुझे करते हैं कॉमेंट उनके लिए भी तिरपान स्टेडी सेंटर इतना बड़ा है विस्तूत है तो आपको अभी जो है लाइक शेयर सब्सक्राइब किजिए और अपने दोस्तों के साथ बाटिए ठीक है तो भुलिये मत यह करना आपका फर्ज है और मेरा कारे करना है आपको टॉपिक लेके चलना है देखिए आज देखते हमारा आज टॉ पर अपने लेक की लोड़ा का दॉपिक सुमयां लेवक लॉच का σिंझने को ब्त यह कि ऑल रच समया पाको लो च می्हाँ लोत तो लिफ पी लेवाड को ल Hail and a यह कि ओ। द लेखते है और फोस्तों किप्री वेया आपको गयो आप लेखिंग 20araty रच और मेरka देखिए there is a most important thing here there is deterioration of processes which ultimately lead to the complete loss of organization and functioning of the plant, that is part of known as the sensinensens and sensinensens occur due to the deposition of the waste material there is a occur due to the waste material in the sensinensens and in a some plants and whole plant die after the flowering and producing seeds this is according to the whole plant census and the example animal plant like a rice wheat beans and tomato in a many other plant part above the soil die each year and the root system stay alive this is called to the organ are shoot census there is a most important census means engine of plant here the role of the hormones in the census in a plant there are apsychic acid is the ethylene promote to the census of leaf butter cytokinesi delay census and the help of the leaves remind green for the long period there is a most important role for the hormones in an engine of plant this is the important topic of the other so this is important that the pranjee can be a good job and the whole life of the human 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 life of है उनके सरीर में कई परकार के अभिशन देखने को मिलता है अपने यह भी ध्यान दिया होगा कि पत्या पीली पर जाती है जब व्रिद अवस्ता में चली जाती है और कभी-कभी यह सब जो होता हर्मोन के वाज़ा से भी ऐसा दिखने को मिला है या कभी सर्द जीतु आती है तो उसमें भी पत्य पीले पर जाते हैं लेकिन कहते हैं कुछ भी हो इनकी एक व्रिद वस्ता आती है जहां पर यह अपनी सारी क्रियाओं को त्याग देते हैं कहते हैं पूलों के रंग कहते हैं उसी को हम कहते हैं यानि जीवायमता कहते हैं यहां पर बात रखता है कोई पौधा तो वो एक वर्ष में बहुत से गुज़र जाते हैं को दौरान कई सीजनों से सामना होती है और पत्ते पीले पर सारे ज़ड़ भी जाती है और फिर दुवारा सबसे अनोखा बनाया हुआ जिसको आप समझ ना आप लोग लिए साथ समझा भी नहीं है और शायद मनुष्य ने इस बात को समझा ही नहीं है तब ही तो आए दिन पेर पौदों के इस परकार काट रहे हैं जैसा उसका गोई इस्तित्वी नहीं है तो पौदों में देखिए कुद्रात ने बहुत अनुखी बात मनाई है यह होती है कि यह हर साल एक नया योवन को प्राप्त करते हैं नया उनके फृतीली होती है नया उनके जोस होता है लेकिन इंसान जो होते हैं एक समय अवधी तक ही जो यंग रहते लेकिन पौदे जो हर साल एक नय पत्ते के साथ ने योवन के साथ ने हर्याली के साथ ने फूल के साथ जो है उड़े होती है ठीक है तो यह नेचर का सबसे ही important बात थी साहद यह बात आपको पता भी नो हूँ चैने लेकिंशाइद इन्सान और इंसन कई मानने में समानने ही होते हैं लेकिं पिर भी जो इनसाने पोदों को तो इस परकार काटा जा रहा है जैसे कि उसका कोई अपना स्थित्वी नहीं है लेकिन शायद इनसान ये बात भूल गया है कि आने वाला समय में पोदे उसके ऐसे दुरुदसा करेगा जो शायद इनसानों को कभी समझ में भी ना आया हो क्योंकि समय जो है बदल रहा है और समय के बदलते हुए रूपों को जो है हमें भी बदलना चाहिए और हमें भी इस बात को एहसास होने की अफशकता है कहते हैं तो वज्जे पदार्थों को संगरा करन आती है जो वज्जे पदार्थ होते हैं पौदों में भी बहुत से वज में क्या वेस्ट मेटिरियल्स है तो आप गेस करो क्या हो सकता है वेस्ट मेटिरियल्स ठीक है मुझे पता अगर जिन बचों को पहले पता हो जाए वो कॉमेंट करके मुझे पठाक से बता दे तक फिर भी मैं बताओंगा क्योंकि जरूरी है देखिए वेज़ेफदार्थ के रूप में जो वेस्ट मेटिरियल्स के रूप में आता है पौधे करवन डकसाइड चोड़ते हैं वो उनका बेस्ट मेटिरियल्स होता है और आपने पौधों में गोंद भी निकलते हुए देखा होगा ठीक है जो पौधे निकालते हैं तो हम लोग सोचते हैं कि इसका क्या बेस्ट मेस्ट मेटिरियल्स के बारे में कई मानने में सब कूछ समानने ही दिखते हैं अपने देखा हुए कोई बच्षे थी लेका हम किताब उताब चिपकाया करते थे जो जर्णल हमें नौलेज इस बात की ठीक है तो शायद आप लोगों ने ना देखा हो लेकिन ये वीडियो देखने के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि पौधे भी बेस्ट मेट्रियल को उत्कृष करते हैं बाहर निकालते हैं ठीक है पौधा का जो होता है साल चक्र एक ही साल होता है कहते पौधा बनता है उसमें फूल आती है और उसमें फल लगता है और वो मर जाती है जैसे इंसान में भी यही होता है कि इंसान भी जनम लेता है योवन को प्राप्त करता है सारी बच्चों को जनम देता है प्रक्रियाएं चाबल, गेहूं गेहुँ, इस सेम टम टमाटर्ड आदि भोग से पोदे ऐसे जिनमें उपड़ी भाग हर साल मर जाते हैं और जड्तंत्र जीवीट रहता है उसे हम अंग जियमेन दर्शाथाय Around उन्ग जिर्ड़ाईता को दर्शाते हैं जिनके जज़ जह होते हैं जीवीद रहते हैं पहूदे मर जाते हैं लेकिन जो ज़गी जीवीद होते हैं अब इस तरह को कई प посмотрим और भी देख सकती हूं जिसमें यह सारी किडियाई होती है माल नेटे excel को गडियर है अगर आप ऑशकार्श होती है उसमें हर्मोन क्या भूमी एक कहते हैं सारी किडियाएय जो होती है हर्मोन के कारण ही संभव हो पाती है तो कहते हैं जिस परकार इंसानों में हर्मोन का अपना विशेश महत्व होती है सेम वैसे ही पोदों में भी हर्मोन का विशेश महत्व रखता है हर्मोन के लिगारें वीडियो बना हुआ है जो कि काफी के सारी वीशेश की में दिसकर्श की amidst क्या हर्मोन कशा हुआ को optimum के लिए इतना जरूरी और उसमें कोवाटी में सारी चर्चा किया है तो पिछला वीडियो दिखना आप नहीं बुलना वसको देख लेना our next topic is abshension when abshension means a setting off you might have a notice where a leaf become all it is a separate from to the plant the body a fall down again to rips fruits and older flower also become a separated from to the plants this detachment of the older plant part of organs from the main plant body is called abshension abshension is the most important for the plant there is a wrapping of fruits and the flowers and separating on the plant in a plant the layer of tissue generated from to the abshension is the zone at the base of the peridols of their leaves or flower of fruits and the cells of this layer become a soft and weak due to destruction of middle lamella and the cell ball so the organ easily detected by winds and rainfall plant hormones like of cellsic acid ethylene a promoter leaf of sanctions and exaline prevent AIDS दोसरे यहां पर बहुत important बात आया है विलंगण यानि जर्ना यानि अव्शन देखिए आपको पता ही है कि जब पतियां पुरानी हो जाती तो क्या होता है वो गिड़ जाता है ज़र जाता है तो यहां पर कई-कई हर्मोन भी एफेक्ट करते जिसके पतियां जो होती है सौप्ट बज्ञाती और गिड़ जाती है क्योंकि हर्मोन की रियक्शन से यह ऐसा संभव होता है ठीक है यह पहुद है अगले क्योंकि आगे हो जाते है और गिड़ जाते हैं मर भी जाते कुछ सब्सक्रावं को और सब्सक्राव दिखने को मिलता है मुंके सरीट से पुराने भागमें इस परकार के अलग होने की परक्रिया को हम हम विलंगान कहते हैं यानि पहुदों से अलग जो इ जो कि इन पॉटेंट भी रखता है बात यहां पर कहते हैं पॉटों में पत्यों के मुक्य अत्वा जो पुश्प और फल के पुरेतर के वीचे अकसर उत्कों की परत विलंगन चेत्र बना हुआ होता है अगर आप ध्यान से पत्तों में देखोगे और पुश्पों में देखो होगा कि कोई फल डिट की तो होता है तो वहां पर नोजयाती दीरी जो कमजूर होती चली जाती है अगर आप इस को तर्शाना है तो अपए बगीशे में जाए वह आं पर आप देखिये की एक का कच्छा-चो लीफ होती है वह कितनी पकर रखी होथी है लेकिन आप पीला प कहते हैं और यही कमजोर होने के कारण बनता है और पतियों जाए कमजोर बन जाता है फल में भी यह आपको देखने को मिलेगा तो यह बहुत इंपोर्टेंट इसफे बिल्कुल ही अलग हो जाती हैं तो उसको अभी हवा हुआ चलता है तो फडἥाग से जो होते हैं आसानी से अलग जाती है यह बहुत असानी से जो होता है पेर फेर जोसे अलग हो जाता है लेकन estad alongside थे जो कच्छे-पत्लिक थे कच्छे बड़े वह नहीं hem घरृ लेकिन अक्सिन के बारे में परादा कि यह पतियों को जरने से रोकता है यानि कहीं हद तक अगर आपके बाल जड़ रहे हैं तो कुन इह हर्मोनों के वजह से ही ऐसा रियक्ट देखने को मिलेगा आपको तभी तो कहते हैं कि जो प्लांट में है वही मनुष्य में हैं सिरफ इंसानों को इनकी गहराईयों को और इनकी रहसे को समझने की अवश्रकता है झाले परे घ्रता खर शोचने का अले। लिट अमें हायात कुछले को जग अनकी डारं इनकी अवश्रकतर अवतीन को अरुटा ऐसे एंसानों जिसाली पाले क्यूचता लचापने आपके इन स्वाट अंवश्रकशम्ने को अभंफे उसरी को श्वयकन की बश्रकतर लुट म there is a stress factor and this may be a call to the biological stress is called to the biological stress not only water there are a number of factor response for the causing stress in plant like temperature, salt, shaded light and pollutions there is a main factor of a strain in a plant there is a temperature salt, shaded light and pollutants and also the water is a main stress factor on a plant any change in the environment condition that may be observe the effect their growth of development in a plant is called biological stress the biological stress is more important for the plant the change in the environment condition the stress is coming in plant there is an environment condition that is called to the biological stress the effect that are produced in a plant as a result of a stress is called strain in the above example we need to the leaves and the welding of plant are strain here the one factor is a here so the reaction of plant facing the stress is called strain there is a most important thing here so the reaction of plant facing the stress is called strain there are types of stress what do you mean the types of stress there are the variety of stress for which a plant are exposed some common stress are water stress salt stress and let us know the detail about them and the first of all is the water stress what do you mean to the water stress the water stress is included both excess of water flood and the toxicity of the water draft and the sensitive water in a plant make the leaves yellow and there well there are various processes applying like a photosynthesis and expression or reduce cell engagement and check the cell size and deforming and the cell where it resided lost due to the efficiency of water and flooding excess amount of water in a soil and reduce the root and short and the growth there is the causing of blackening of the root tips and the yellowish of the leaves there is a water stress there is a water stress is the present in all types of plant and the salt stress also is important for a year the salt stress occur mainly due to the presence of excess amount of calcium and sodium salt in the plant body there is a salt stress is a mainly presence of amount of calcium and sodium salt in a plant it is a dehydration of the cell that is causing a dehydration of the cell and change the shape of the cell is a disturbance is the metabolic process there is a disturbance of all types of metabolic process here and the cell grows well as a growth and the development of plants are regardless the same as the health so the health is a very important topic is the situation in the environment of the cell which is the stress factor and the stress factor that is just in the कि यह चैसे यही आपके लिए वीडियो बना रहा हूं तो मेरा यही लक्षा है कि मैं उन बच्चों तक पहुंचू जो कमजोर हैं ठीक है जिनसे मुश्किल परता है समझना ठीक है और बड़े बड़े जो हाई-फाई इंस्टिटों के जो इंग्लिश होती हो भी समझ में उनको नहीं आता है तो अभी जो है मैं देशी लैंग्वेज में आपको समझाने कोश करता है तो वह आपके काफी पड़ता है चाहिए उसकी प्रनाउंसरेशन जैसी हो आपको सिर्फ समझाने से मतलब हैं तो आप इसी स्टेस में रहते हो कि मैं कैसे समझ हो क्या होता है मैंने बहुत से बच्चों को देखा है कि सुरू सुरू में क्या करते हैं कोई भी मेडिक में बात कर रहे होते हैं तो वह अपने काफी कमजोर महसूस करते हैं कि शायद मैं कमजोर हूं और मुझे नहीं आगए और टीचर भी क्या करते हैं मोटिवेट कर देते कि बच्चे तुम हिंदी मेडियम में थे आप इंग्लिश में नहीं कर पाऊगे ठीक है आपको इंग्लि पाँ पास पर है जाके तूर मेरा रूल ऊंट खाइब कर सकते हैं और बिसमें मैहनत की जरूरत है क्योंकि मुझे विस्वास है यह बच्च आगे अगर बढ़ेगा ना आगे अगर पढ़कर निकलेगा तो वह सब सबसे अचा डौक्टर बन सकता है सबसे अचा सिइंटीस बन सकता क्यों क्यों उसने हर एक समस्याओं का जो है उसने तुमस्याओं क्योंस है छơnsite कि इसको सुबधाय नहीं थी वह और बढ़ा है इसका मतलब सबसे बेस्ट बनेगा और यह बेस्ट जो है हमारे देश की ववश्चा के रिए अधार बन सकता है इसलिए मैं कभी भी किसी बच्चों को यह नहीं कहता कि आप नहीं कर सकती अगर आप समझने की चमता है याद करने की चमता है तो आप 100% कर सकती हो तो इसलिए तिरपांडस जो है उन बच् इसी लेंग्विजों का इस्तमाल कर रहे हैं बड़े इंस्ट्यूट में जाओ बड़े बच्चों से मुलाकात करो जो बड़े बड़े हाइफाइ स्कूलों में पढ़ते हैं वह भी आपको यहां पर गलत सावित करने कोशिश करते हैं कि आपका प्रनाशेशन यह है वह वह योगी बनना है तो इसके लिए आपको कुछ भी खास नहीं करने की जुरुत है सिर्फ इतना करना है कि अगर आप वीडियो अच्छा लग गया है तो इसको क्या कीजिए इसको कोपी कीजिए और अपने वर्टसप स्टेटस पे कुछ समय के लिए लगा देजिए अगर यही वीडियो उनको मिल जाता है और ऑे प्लूस ववान अच्छे से निकल जाते हैं तो आने वाला समय में अच्छा ये पॉछ अक्छा बन जाएंगे तो वह आप अगर आप गभी कुछ करवाने कुछ करणे जाओगे तो अच्छे से करेंगे यानि आपका जो है एक आपका जो फर्समट टेटरस पर लगाने के वजय से कितना कुछ च्छ तो सोचना नहीं यह वीचार नहीं करना है कि सोचने व्ला यहां काम है नहीं वीचारने वर्सल स्टेस की नहीं propri है आपके बढ़िए Ce क्या होती है आपको पता है कि यह दूप नहीं मिलते हैं तो आपने देखा कैसे सट्रेस होती हैं तो हमारे बौड़ी में काम नहीं करता हमारा हम बिल्कूल अलस्य हो जाती है तो पौधों में इस सेम समाने को मिला है किहते है किया होगा यदि आप गमले में लगए पोदों में चार या तीन दिन तक पान ही डालो आपने देखा होगा खेंगत जुख जाती है और पधियों कमी के करण पधों के समनने जीवन पर क्रिया वद्हीच होती है जो कडिया सब्र दिन खोथी रहती है अगर एक दिन ना किया जाए तो जर्नल सी बात है कि उसके जो काड़े जो करने की चमता थी उसमें कुछ न कुछ परिवरतन जरूर देखने को आपको मिलेगा हम कहते हैं कि अपने जीवन दवाब को जेल रहा है जैविक दवाब कहा जाएगा यानि इसको पानी की न कि पेर पॉध्य कितना दर्द होता होगा कितना नुकसान होता होगा शायद नहीं सुने होगे क्योंकि पेर पॉध्य कोई समझता ही नहीं आप हस रहे होगे पेर पॉध्य कोई दर्द होता है नहीं दोस्तों यह गलत फैमी में हो कहते हैं अगर पेर पॉध्य लीविंग औ होता है लेकिन क्या करें वेचारा वो एक कमजोर है तब ही तो जो है तागदवर ने उसको काट दिया तो यही सिचुवेशन पेर पौधों को भी होती है जब आप पेर उनके टहनिये काटते हो न या आप लोग उसके साथ गलत करते हो या परदूशन फैलाते हो या कुछ भी हो सकता है नमक भी हो सकता है तो इसको बढ़ने में या किसी परकार की क्रिया करने में जो बदलाब होते हैं उन सब को हम कहते है बायोजिकल स्ट्रीज यानि जैविक दवाब कहते हैं एक ऐसे प्रबाब को पौदों में दवाब के परिणाम सब्सक्राइप होते हैं उसए कोई इसमें चीज की कमी प्रावलम होती है लेकिन चीज करके आगे बढ़ता है पीदिटीक को तो इसी बात को यहां बताता है कि यह सब तनाब होते हैं उपर दिए उदारों से पतियों का जुकना और पौदों का मुर्चाना है सब तनाब ही होता है ठीक है एक फैक्ट की बात यहां थी है कि इसलिए पौदे जिस दवाब का सामना करते हैं उसको हम तनाब भी कह सकते हैं कहते हैं यहां पर दबाब देखो गए तो दो परकार के होते हैं जो जर्णली पौदों में देखने को मिला है ठीक है इसका पहला जो होता है जल दबाब दुसरा होता है लवन दबाब तो आपको पता है कि जर्णली पौदों को सहन करना ही पड़ता है जल दबाब में पानी क कवी पतिकों के पीला नो सवशन कम कम अब नहीं करेगी भोजन कई और कम अक्षिजन भी मिलेगा तो ये सारे किरियाएं जो होती हैं बाधित होती हैं कोश्काओं का दिरक्रान रूख जाता ह। ये कोशाओं के जूछ क्रियाएं होती है तो रुख जाता है जैसे मान दीजेसे आप ख incubum सो रुख जाते हैं और कोशाओं की दिनता पानी कमी के कारण कम भी हो जाती है बाड या पाऩ की अधिक्ता जर और प्रोववक資 ब्रिद्धी को मिध्राओं करें कि पानी के अगर बढ़ोतरी होग या कम होगा तो जो इनके जो प्रोई तंत्र होते हैं पौदे के रूट सिस्टम होते हैं उनको बाधित करते हैं वो कारे करना तरह कम कर देते हैं जड़ों के सीरे काले हो जाते हैं आपने देखा होगा कि जड़ जोते काले हो जाते हैं देखि दूसरा है लवन दवाब केलसियम और सोडियम लवन जो होती है यह कोशिकाओं के निरजरी करन और रुकावट का करन भी बनती है यानि अगर केलसियम लवन नहों तो चला जाता है या उसके अकार में दबाब का उत्पन हो जाता है तो इससे क्या होता है इस परकार पहुदे कोशिका विद्धी और परिवर्धन रुक्सी जाती है यानि वह आगे किडिया नहीं कर पाती है इसी के साथ जो है दोस्तों हमारा टॉपिक आज खतम हो रहा है ठीक है अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक अगर आप दुबारा से तरपान स्टर पर आने कोशिश किजिए गा तो आप आप तरपान लिखिए गा तो जो है वह तिरपस कर देगा ठीक है जो आप गूगल पर सच कर देगा जिससे वह से आप जो है मेरे वीडियो का जो है फैदा नहीं उठा पाऊगी तो सोचिए मत एक्जाम खत्म हो जाने के मेरा क्या जरूरत है तरपान स्री संटर से ठीक है तो इसले सब्सक्राइब नहीं करने को सुचिए गा लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है तरपान स्री संटर जो है बहुत हिल्फूल है क्यों कि ये जो है आपके 8th class 9th, 10th, 11th, 12th जो आर्ट के सब्ज तो सोचिए नहीं विचार नहीं कीजिए काफी जो है तिरपान स्री संटर का फैदा ही फैदा है ठीक है अगर आप मुझे प्रसाहित करोगे तो आपके लिए मैं तरह तरह के वीडियो बनाऊंगा जो आपको फैदा पहुचाएगा एक्जाम के तौर पे मैं आपको पेपर अभी आपको सुलुशन करके दिखाऊंगा जो आपके लिए फैदे मन रहेगा अगर नहीं सस्क्राइब कीजिएगा मेरा मनोबल घटेगा तो हो सकता है कि आपको फिर दुबारा मैं वीडियो बनाऊं और आपको फैदा न पहुचाऊं तो अभी भी नहीं सोचिए मेरा ज सब्सक्राइब कीजिए ठीम अपना ध्यान ड़कना बाइब कर शाष्याद कर शाष्यां कर दो